हेलो स्टूडेंट्स, कल स्टूडेंट्स देखिएगा हमने पुनर्स्थापन स्थायी संपत्तियों के संबंध में लेखांकन प्रविष्टियाँ देखी थी कि किस प्रकार से द्विखाता पद्धति के अंदर जब स्थायी संपत्तियों का पुनर्स्थापन किया जाता है तो हम किस प्रकार से उसके अंदर लेखांकन करेंगे। आज स्टूडेंट्स हम इसके संबंध में कुछ क्वेश्चंस लेते हैं। देखिएगा प्रश्न इस प्रकार से है, एक गैस कंपनी अपने कारखाने को साठ लाख रुपए पर पुनः निर्माण कराती है। कारखाने को जिसकी की मूल लागत चौबीस लाख रुपए थी, पूर्ण रूप से पुनर्स्थापित किया गया है। नए कारखाने को बनाने में दो लाख रुपए की पुरानी सामग्री तथा कुछ पुरानी सामग्री को अस्सी हज़ार रुपये में बेचा गया है। सामग्री, श्रम एवं उपरिव्यय में उस समय की तुलना में जबकि श्रम कारखाना में बनाया गया था, क्रमशः हंड्रेड परसेंट, फिफ्टी परसेंट एवं ट्वेंटी फाइव परसेंट की वृद्धि की गई है। सामग्री, श्रम एवं उपरिव्ययों का मूल लागत अनुपात छः, तीन और एक है। आवश्यक जर्नल प्रविष्टियाँ दीजिएगा। स्टूडेंट्स देखिएगा, इस तरह से जो है इस पुनर्स्थापना के अंदर हमें प्रश्न दिए जाते हैं। इसके अंदर जो स्थायी संपत्ति है उसकी हमें ओल्ड कॉस्ट दी जाती है। ओल्ड कॉस्ट को हम नए मूल्य पर उसको रिप्लेसमेंट कर रहे हैं। यहाँ पर जो टोटल कॉस्ट है उस टोटल कॉस्ट को तीन भागों में विभाजित किया गया, मटेरियल, लेबर और ओवरहेड्स। हमें क्या करना है स्टूडेंट, सबसे पहले जो इस संपत्ति की ओरिजिनल कॉस्ट है, जो पुरानी इसकी कॉस्ट है, उस पुरानी कॉस्ट को हमें क्या करना है, मटेरियल, लेबर और ओवरहेड्स के अंदर विभाजित करना है। उसके पश्चात फिर हम क्या करेंगे, इसको हमें इसके अंदर जो है वो वृद्धि करने के लिए कह रहे हैं कि हंड्रेड परसेंट, फिफ्टी परसेंट और ट्वेंटी फाइव परसेंट से हमें इनको इंक्रीज़ करना है, तो हम इनको क्या करेंगे, इनके अंदर वृद्धि करेंगे। और उसके पश्चात जो है हमारे पास क्या आ जाएगी, करंट कॉस्ट आ जाएगी। करंट कॉस्ट के बाद में हम क्या निकालेंगे, इसके अंदर कैपिटल कॉस्ट निकालेंगे। तो जैसा कि प्रश्न के अंदर गया है उसके अंदर सबसे पहले देखिएगा एक स्टेटमेंट जो हम इसके अंदर बनाएंगे करंट कॉस्ट की गणना करने के लिए, कैलकुलेशन ऑफ करंट कॉस्ट। हम क्या कर रहे हैं, करंट कॉस्ट की गणना करेंगे। तो कैलकुलेशन ऑफ करंट कॉस्ट किस प्रकार से निकालेंगे, जो मटेरियल है, मटेरियल हमारे को क्या दे रखा है देखिएगा, टोटल हमारी सामग्री जो हमारा ये था कारखाना, उसकी स्थायी संपत्तियाँ मूल लागत कितनी है, चौबीस लाख की, ट्वेंटी फोर लैक्स की। ट्वेंटी फोर लैक्स को हमें क्या करना है, मटेरियल, लेबर और ओवरहेड में सिक्स, थ्री और वन के रेशो में तीन, छः, तीन और एक के अनुपात में हमें विभाजित करना है। तो ट्वेंटी फोर लैक्स का जो है वो हम निकाल लेंगे, छः बटा दस करेंगे तो इसका अमाउंट आ जाएगा हमारा चौदह लाख चालीस हज़ार का।
इसी प्रकार से हम लेबर को करेंगे, इसको चौबीस लाख इंटू तीन बटा दस करेंगे, तीन भाग है इसका सात लाख बीस हज़ार। और फिर हमारा ओवरहेड्स है, ओवरहेड्स का जो है वो हमारा रेशियो है वन, तो हम चौबीस लाख इंटू वन बाई टेन कर देंगे तो दो लाख चालीस हज़ार। अब इसके पश्चात हमें क्या करना है, इसको जो इंडेक्स दे रखा है उस इंडेक्स से हमें इसको बढ़ाना है। बढ़ाने के लिए प्रश्न में कहा गया है कि मटेरियल कॉस्ट हमारी हंड्रेड परसेंट से इंक्रीज हो रही है, तो ऐड इंक्रीज करेंगे हंड्रेड परसेंट से। चौबीस जो हमारा चौदह लाख चालीस हज़ार आई थी उस चौदह लाख चालीस हज़ार को हंड्रेड परसेंट से इंक्रीज़ कर देंगे तो ये आ जाएगा हमारा अट्ठाईस लाख अस्सी हज़ार। लेबर कॉस्ट जो है वो हमारी आई है सात लाख बीस हज़ार, इसको हमें इंक्रीज़ करना है फिफ्टी परसेंट से, तो हम इसका फिफ्टी परसेंट से इंक्रीज़ कर देंगे तो ये आ जाएगा हमारा दस लाख अस्सी हज़ार जो है इस प्रकार से इंक्रीज़ होकर आ जाएगा सात लाख बीस हज़ार प्लस फिफ्टी परसेंट तीन लाख साठ हज़ार इक्वल टू दस लाख अस्सी हज़ार। फिर है ओवरहेड्स, ओवरहेड्स का रेशो हमारा वन इस टू टेन था, तो हम इसको दो लाख चालीस हज़ार आया था, चालीस दो लाख चालीस हज़ार को पच्चीस परसेंट से हम इंक्रीज़ कर देंगे तो हमारा आ जाएगा ये तीन लाख जो है ये हमारे ओवरहेड्स आ जाएगा। तो स्टूडेंट्स हमने क्या करा, जो हमारी ओरिजिनल कॉस्ट है, मूल लागत है चौबीस लाख, इस चौबीस लाख की मूल लागत को हमने मटेरियल, लेबर और ओवरहेड्स के अंदर छः, तीन और एक के अनुपात में पहले हमने इनको विभाजित कर दिया है। छः, तीन और एक के अनुपात में विभाजित करने के पश्चात में जो हमें मूल्य सूचकांक मूल्य दे रखा है, जो इंडेक्स वैल्यू दे रखी है, उससे इनके मूल्य में वृद्धि करके और हमने जो है इसकी कॉस्ट ऑफ जो है करंट कॉस्ट निकाल ली है। तो जो हमारी कॉस्ट है, करंट कॉस्ट आई है, जो कि चार्ज टू रेवेन्यू करना हमें, वो टोटल आ गया हमारा बयालीस लाख साठ हज़ार जो है ये हमारी कॉस्ट आ गई। इसके बाद में हम दूसरा कैलकुलेशन करेंगे कैपिटल, कैपिटल कॉस्ट का। तो हम करेंगे capital calculation of capital cost. Capital cost की गणना करने के लिए हमारे को अब क्या करना है, इसकी नई संपत्ति की लागत टोटल वर्क कॉस्ट कितनी आई है, cost of construction of works, total नई कॉस्ट हमारी कितनी आ रही है, साठ लाख की आ रही है, तो सिक्सटी लाख हमारी वर्क कॉस्ट आ गई। इसमें से लेस कर देंगे चार्ज टू रेवेन्यू, जो ऊपर हमने करंट कॉस्ट निकाली है ना, ये चार्ज टू रेवेन्यू है, इसको हम इसमें से क्या कर देंगे, लेस कर देंगे, तो हमारे पास में कैपिटल कॉस्ट आ जाएगी सत्रह लाख चालीस हज़ार की जो है हमारी कैपिटल कॉस्ट आ जाएगी। इसमें से कैश जो है एक स्टेटमेंट और हम तैयार करेंगे। अब हमारे पास में कैश कितना हुआ, कैपिटल कॉस्ट का कैश कितना कर रहे हैं हम, सत्रह लाख चालीस हज़ार की हमारी कैपिटल कॉस्ट आ गई है, जिसमें हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे दो लाख रुपए का ओल्ड मटेरियल जो है वो हम यूज़ में ले रहे हैं। जितना हम ओल्ड मटेरियल यूज़ में ले रहे हैं उसको हम इसमें से लेस कर देंगे, पंद्रह लाख चालीस हज़ार का जो है वो हमारा कैश पेमेंट किया जाएगा। तो अब हम करेंगे जनरल एंट्रीज। जनरल एंट्रीज में देखिएगा, सबसे पहले एंट्री बनाएंगे वर्क्स अकाउंट डेबिट, वर्क्स के अंदर कितना आ जाएगा हमारा पंद्रह लाख चालीस हज़ार। कौन सा वाला, जो सत्रह लाख चालीस हज़ार कैपिटल कॉस्ट आई थी उसमें से हमने लेस कर दिया है, जितना हमने ओल्ड मटेरियल यूज़ में लिया है वो अमाउंट हमने यहाँ पर लेस कर दिया है, तो अमाउंट आ गया था हमारा पंद्रह लाख चालीस हज़ार, तो पंद्रह लाख चालीस हज़ार आ जाएगा।
दूसरा रिप्लेसमेंट अकाउंट जो है हमारा वो हमने निकाला था बयालीस लाख साठ हज़ार। इन दोनों का टोटल जो है वो हमारा टू बैंक हो जाएगा, जो कि अमाउंट आ जाएगा अट्ठावन लाख का ये हमारा अमाउंट आ जाएगा। दूसरी एंट्री हमने जो ओल्ड मटेरियल यूज़ में लिया है उसके लिए एंट्री करेंगे works account debit to replacement account, दो लाख रुपए से ये एंट्री बना दी जाएगी। फिर इसके पश्चात हमने कुछ ओल्ड मटेरियल बेचा है तो हम एंट्री बनाएंगे bank account debit to replacement account, अस्सी हज़ार का मटेरियल हमने बेचा है तो अस्सी हज़ार का ये जो है वो एंट्री बना दी जाएगी, amount realise from the sale of old material. इसके पश्चात स्टूडेंट अब हम क्या करेंगे, इस रिप्लेसमेंट खाते का बैलेंस निकालेंगे। रिप्लेसमेंट खाते का बैलेंस करने के लिए देखिएगा हमने रिप्लेसमेंट खाते को डेबिट किया बयालीस लाख साठ हज़ार से और हमने इसको क्रेडिट किया है, एक बार क्रेडिट किया अपन ने दो लाख से और दूसरी बार क्रेडिट किया हमने इसको अस्सी हज़ार से। दो लाख अस्सी हज़ार इसमें से हम लेस कर देते हैं तो हमारे पास में अमाउंट बचेगा उनतालीस लाख अस्सी हज़ार, thirty nine lakhs eighty thousand. इस thirty nine lakhs eighty thousand को हम किस में ट्रांसफ़र कर देंगे, रेवेन्यू अकाउंट में ट्रांसफ़र करेंगे। तो एंट्री क्या बनाएंगे अपन, revenue account debit to replacement account, balance of replacement account transfer. इस प्रकार से ये जर्नल एंट्रीज जो है हम इनके संबंध में बनाएंगे। क्योंकि इस प्रश्न में हमारे से खाते नहीं पूछे जा रहे संबंधित खाते, तो हम खाते इसके अंदर नहीं बना रहे। तो देखिएगा स्टूडेंट, प्रश्न को जर्नल एंट्रीज बनाने से पहले हमें क्या करना है, इसके अंदर हमें जो है वो गणना करनी है करंट कॉस्ट की, कैपिटल कॉस्ट की और जो वर्क कॉस्ट के अंदर चार्ज की जाने वाली राशि। Thank you students.